Welcome all of you. कैसे हैं आप? आज हम फोर्थ क्लास की ईवीएस की बुक लुकिंग अराउंड या आसपास के chapter number 20 Eating Together या मिलकर खाएं के पार्ट वन में जानेंगे कि किन किन ओकेजन्स के ऊपर मिलकर खाना खाया जाता है और कौन-कौन मिलकर खाना खाता है। ये जानकारी प्राप्त करने के लिए आप ईवीएस की बुक का पेज नंबर 166 ओपन करें या फिर इस पेज को अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हो। Class party. The school reopened today after the vacations. छुट्टियों के बाद आज स्कूल खुला है। The children share news about how they spent their holidays. सभी बच्चे आपस में छुट्टियों के बारे में बातें कर रहे हैं। When did you put mehndi on your palm? Meena asked Aarti. At my uncle's wedding, Aarti said. You must have had a lot of fun at the wedding, David said. Meena Aarti की हथेली देखकर बोली, तुमने मेहंदी कब लगाई? मामा की शादी में, आरती ने बताया। वहाँ तो बहुत मज़ा आया होगा, डेविड बोला। Oh yes, I enjoyed the wedding feast the most, Aarti said. Aarti ने कहा, हाँ, सबसे ज़्यादा मज़ा तो खाने में आया। At the wedding we had fun with all my cousins and other relatives eating and doing everything together, Aarti said. वहाँ हम सब भाई बहन और रिश्तेदार एक साथ बैठकर खाते थे। Let us also have some fun together, Rehana asked. क्यों ना हम भी स्कूल में ऐसा ही कुछ करें, रेहाना बोली। I have an idea, David said. Why do not we have a class party? हम क्लास में मिलकर पार्टी जरूर कर सकते हैं, कितना मज़ा आएगा तब, डेविड ने सुझाया। Then we can also eat and have fun together. We have parties in our colony whenever there is a festival. We collect money from everyone for the party. हमारी कॉलोनी में सभी त्योहारों पर पार्टी होती है। सब घरों से पैसे इकट्ठे कर लेते हैं। We cook some dishes and buy other things from the market, Rehana said. कुछ खाना साथ मिलकर बनाते हैं और कुछ बाजार से लाते हैं, रेहाना ने कहा। Reena said, we do not need a festival to have a party.
रीना बोली, पार्टी करने के लिए त्योहार क्यों? Saturday is half day, why do not we plan to have our party then? शनिवार को आधी छुट्टी है, उसी दिन पार्टी करते हैं। Everyone in the class decided what each would bring for the party. सबने मिलकर तय किया कि पार्टी के लिए कौन क्या-क्या लाएगा। On Saturday the children really enjoyed their party. There was so much variety in food. They played so many games. Everybody was so relaxed. Party में बहुत मज़ा आया। तरह तरह की खाने की चीज़ें थी। सबने मिलकर बहुत से खेल खेले। There was singing and dancing too. They decided that they would have such a party again. नाच गाना भी हुआ। बच्चों ने यह तय किया कि वे अक्सर मिलकर पार्टी किया करेंगे। क्या आपने भी कभी इस तरह से अपनी क्लास में कोई पार्टी की है, या फिर आप भी चाहते हैं कि आपकी क्लास में ऐसी पार्टी होनी चाहिए, हम सबको मिलकर खाना चाहिए? Do you like to eat with others? क्या तुम्हें मिलजुल कर खाना अच्छा लगता है? तो बच्चों, अपना एक्सपीरियंस शेयर करें कि क्या आप मिलजुल कर खाना पसंद करते हैं, आपको अच्छा लगता है या नहीं। On what occasion do you eat together with your friends? कौन-कौन से मौक़ों पर तुम सब मिलकर खाते हो? आप अपने बर्थडे वाले दिन अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करते होंगे और सभी मिलकर तरह-तरह का खाना और चीज़ें खाते होंगे। इसी तरह से जब आपके घर में कोई त्यौहार या फंक्शन होता है तब भी आप अपने फ्रेंड्स को बुलाते होंगे और मिलकर इकट्ठा खाना खाते होंगे। Have you ever had a party in your class? When? What all did you do to arrange a party? क्या तुमने कभी क्लास में पार्टी की है? कब की थी और उसके लिए क्या-क्या किया था? तो बच्चों, आप बताएं, याद करें कि क्या कभी आपकी क्लास में कोई पार्टी हुई या नहीं। अगर हुई है तो उसमें आपने क्या-क्या किया था और ये पार्टी कब हुई थी।
What did you and your classmates bring to the party? Party में तुम और तुम्हारे साथी क्या क्या चीज़ें लाए थे? जब क्लास में पार्टी अरेंज की जाती है तो ये डिसाइड किया जाता है कि कौन कौन क्या क्या चीज़ लेकर आएगा। जैसे कि चॉकलेट कौन लेके आएगा, केक कौन लेकर आएगा, बिस्किट कौन लेके आएगा, स्नैक्स कौन लेके आएगा। और यदि पार्टी में कुछ और खाने की चीज़ें रखी गई हैं तो उनको लेकर कौन आएगा। What all did you eat? तुम सभी ने क्या क्या खाया? आप पार्टी में बहुत सारी चीज़ें खाते होंगे, उनके बारे में बताएँ। Who were the people you invite for your party? तुमने अपनी क्लास पार्टी में किन किन को बुलाया था? अगर किसी क्लास में इस तरह की कोई पार्टी की जाती है तो उसमें उस क्लास के टीचर्स या उस स्कूल के टीचर्स और उस स्कूल के प्रिंसिपल या हेड टीचर को बुलाया जाता है। Were there some people who work in your school whom you could not invite? Who were these people? क्या ऐसा भी हुआ है कि स्कूल में काम करने वाले कुछ लोगों को तुम नहीं बुला पाए? वे कौन थे? ऐसा हो सकता है कि आपने अपनी कक्षा की पार्टी में उन टीचर्स को नहीं बुलाया हो जो बड़े बच्चों की कक्षाओं को पढ़ाते हैं, या फिर स्कूल के ऑफिस के स्टाफ जैसे कि कोई क्लर्क, लाइब्रेरियन इत्यादि को भी हो सकता है आपने इनवाइट ना किया हो। Did you wear any special dress for the party? क्या तुमने अपनी क्लास पार्टी में विशेष कपड़े पहने थे? बच्चों, इसका उत्तर हाँ भी हो सकता है और नहीं भी हो सकता है। आप अपने एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग इसका आंसर लिखें। What are the things that you can do to make the party greater fun for everyone? Discuss. Party को मज़ेदार बनाने के लिए क्या-क्या किया जा सकता है, चर्चा करो। आप सोच सकते हैं कि पार्टी को कैसे मज़ेदार बनाया जाए। पार्टी को मज़ेदार बनाने के लिए बहुत सारी चीज़ें की जा सकती हैं। तरह-तरह की खाने की चीज़ें शामिल की जा सकती हैं। कुछ गेम्स खेले जा सकते हैं। सिंगिंग और डांसिंग का कोई प्रोग्राम किया जा सकता है। पार्टी में कोई इंटरेस्टिंग ड्रामा प्ले किया जा सकता है। कैरम, लूडो जैसे खेल खेले जा सकते हैं।
अंताक्षरी या फिर पोइम्स वगैरह भी शामिल की जा सकती हैं। तो बच्चों, कुछ आप और चीज़ें पार्टी को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए जोड़ें और अपनी कॉपी पर लिखें। आज हमने इस चैप्टर में सीखा कि केवल त्योहारों के अवसर पर ही पार्टी नहीं की जा सकती, हम पार्टी को मिलजुल कर कभी भी कर सकते हैं। पार्टी को करने के लिए आपस में कंट्रीब्यूशन की जा सकती है और पार्टी क्लास में भी की जा सकती है। इस चैप्टर में भी एक क्लास के बच्चों ने मिलजुल कर एक पार्टी का आयोजन किया और खूब आनंद उठाया। बच्चों, पार्टी के बारे में हम कुछ और बातें करेंगे अगले पार्ट में। आपने वीडियो को ध्यान से देखा।